डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। बच्चों, ये Class 3 का हिंदी बुक है, Ch13 है और इस चैप्टर का नाम है जंगल के जीव। तो इस चैप्टर को हम लोग भी बचपन में पढ़ चुके हैं और इसमें बहुत ही अच्छी कहानी दिया हुआ है, जंगल के जीव एक दूसरे की किस तरह से मदद करते हैं। तो आइए हम लोग इस चैप्टर को पढ़कर देखते हैं। गंडक नदी के किनारे आम के पेड़ पर मधुमक्खियों का छत्ता लगा हुआ था। एक दिन एक कबूतर पानी पीने के लिए नदी किनारे आया। दाना चुग कर आया था, गंडक में पानी पीने लगा। अब यहाँ पे गंडक नदी के बारे में दिया हुआ है। तो वहाँ पे एक मधुमक्खी का छत्ता था। यहाँ पे देख रहे हैं ये छत्ता है मधुमक्खी का और ये नदी है। अब क्या हुआ कि वहाँ पे एक कबूतर, ये देखिए एक कबूतर यहाँ पे पानी पीने के लिए आया। वह दाना चुग कर आया था, पानी पी रहा था यहाँ पे। तो अचानक से वो क्या देखता है, तो यहाँ पे दिया हुआ है, उसने देखा कि छत्तों से रानी मधुमक्खी जल की धारा में गिर गई है, वही नदी में बह रही है। कबूतर ने रानी मधुमक्खी की छटपटाहट को देखा, उसका हृदय करुणा से भर उठा। जब यह पानी पीने के लिए आया तो देखा कि छत्ता से रानी मधुमक्खी, वो छत्ता का जो सबसे मेन मधुमक्खी जो होता है, सबसे मुख्य मधुमक्खी जो होता है, वो रानी मधुमक्खी ही होता है। तो वो जो है जल, नदी के जल में गिर गई थी। तो कबूतर उसको देखता है कि वो तो छटपटा रही है, डूब रही है। कबूतर मधुमक्खी को देखकर उसके प्रति दया जाता है और वह उसको बचाने के लिए व्याकुल हो उठता है। और आगे यहाँ पे दिया हुआ है, वह व्याकुल हो गया, उसने चारों ओर दृष्टि डाली। अब वह बचाने के लिए कोई उपाय ढूंढ रहा था। एक सूखा पत्ता नजर आया। उसने कुछ सोचा, वह चोंच में पत्ता लेकर उड़ता हुआ रानी मधुमक्खी के पास पहुंचा। यहाँ पे देख रहे हैं ये पत्ता अपने चोंच में लिए हुए है और उसके पास पहुंच गया, रानी मधुमक्खी के पास। पत्ते को गिरा दिया। धारा में बहती रानी मक्खी को पत्ते का सहारा मिला। वह पत्ते पर चढ़ गई। उड़ते हुए कबूतर को खुशी हुई। उसे लगा कि अब मधुमक्खी की जान बच गई। किसी को दुख या संकट में सहायता करना ही धर्म है। कबूतर मधुमक्खी को बचाने के लिए एक सूखा पत्ता उसके आगे गिरा देता है और रानी मधुमक्खी किसी तरह पत्ते पर चढ़ जाती है। इससे कबूतर खुश काफ़ी होता है। उसे लगता है कि मधुमक्खी की जान बच गई। किसी को दुख या संकट में सहायता करना धर्म है और यही बात सभी पे लागू होता है कि मदद करना ही धर्म है। दो क्षण के बाद देखा कि पत्ता तो किनारे नहीं लग रहा है, मधुमक्खी भी उड़, मधुमक्खी भी नहीं उड़ पा रही है। वो पत्ते में चढ़ी हुई तो है, लेकिन वो पत्ता बहते हुए जा रहा है और मधुमक्खी, रानी मधुमक्खी जो है वो उड़ नहीं पा रही है। पानी में गिरने की वजह से उसका एनर्जी लॉस हो गया था, जिसके कारण वो उड़ नहीं पा रही थी। वह चुपचाप पड़ी है, मतलब वो पत्ते में सिर्फ लेटी हुई थी, किसी तरह से उतना जान उसका बचा हुआ है, बस वही उसके लिए बहुत था। अभी संकट पूरे रूप से टला नहीं है। कबूतर को लगा कि अभी मुसीबत नहीं गया है। उसने फिर कुछ सोचा और वह नीचे उतरा।
उसने पत्ते को किनारे की ओर करने की चेष्टा की। अब वह किसी तरह से कोशिश कर रहा है कि पत्ता जो है किनारे में लग जाए। धीरे धीरे पत्ता किनारे आ लगा तो उसका कोशिश सफल हुआ, पत्ता किनारे पर आ गया, पत्ते का बहना रुक गया। पर मधुमक्खी पड़ी हुई थी। मधुमक्खी वहाँ से उठने में असमर्थ थी, वह उठ नहीं पा रही थी, उड़ नहीं पा रही थी। कबूतर ने दो क्षण प्रतीक्षा की। हवा लगने से पंख का पानी सूख गया। रानी मधुमक्खी हिलने डुलने लगी। कबूतर को संतोष हुआ। अब उसे थोड़ी देर के लिए छोड़ दिया गया। जब उसका पानी उसके शरीर से सूख गया, उसके पंख से सूख गया, तो फिर वह हिलने डुलने लगी और किसी तरह से उड़ के और अपना छत्ते पे चली गई। यहाँ पे तो यह देखकर कबूतर को काफ़ी अच्छा लगा। उसने देखा कि मधुमक्खी उड़कर छत्ते पर पहुँच गई। रानी मधुमक्खी को पाकर मधुमक्खियाँ प्रसन्न हुई। कबूतर भी प्रसन्न भाव से पास के पेड़ पर जाकर बैठ गया और जब वह किसी को बचाने का प्रयास किया और वह सफल हो गया तो उसे भी अच्छा लगा और वह एक पेड़ पर जाकर बैठ गया, वह भी खुश था। कबूतर का जोड़ा पास के पेड़ पर आ गया। वहीं दोनों रहने लगे। मधुमक्खियों ने उनका स्वागत किया। एक दिन बहेलिया आया। कबूतर का जोड़ा, कबूतर दो कबूतर थे, तो उन लोग जो है उसी पेड़ पे जहाँ पे मधुमक्खियाँ, मधुमक्खियों का छत्ता था, उसी पेड़ पे आकर उन लोग भी रहने लगे। तो मधुमक्खियों को भी अच्छा लगा और उन उन लोगों ने उसका स्वागत किया कि बहुत अच्छी बात है कि आप लोग हमारे पेड़ पे ही, इसी पेड़ पे ही रह रहे हो। और एक दिन क्या हुआ, एक दिन एक बहेलिया मतलब एक शिकारी आ गया जो पंछियों को पकड़ता है, जंगल के जानवरों को मारता है, उसी को शिकारी कहते हैं। तो वो आ गया, उसने कबूतर के जोड़े को देख लिया। उसकी जीभ से पानी टपकने लगा, मतलब उसको लालच होने लगा कि किसी तरह से कबूतर के इस जोड़े को पकड़ा जाए। पकड़ने के लिए जाल फैलाने लगा। मधुमक्खियाँ फूलों का रस लेकर लौट रही थी। उन्होंने बहेलिया को देखा, वे घबरा उठी। वे थर थर कांपती हुई छत्ते में पहुंची। रानी मधुमक्खी को एक ने कहा, बहेलिया तो कबूतर के जोड़े को पकड़ ले जाएगा। अब जब शिकारी को मधुमक्खियों ने देखा तो उन लोग घबरा गई, डर गई कि निश्चित रूप से ये शिकारी इन कबूतरों को पकड़ कर ले जाएगा। कबूतर ने रानी की जान बचाई है, हमें भी कुछ करना चाहिए। तो एक मधुमक्खी रानी मक्खी को जाकर कहती है कि ये कबूतर के जोड़े को पकड़ के ले जाएगी और हमारा ये फ़र्ज बनता है कि कबूतर ने जिस प्रकार रानी मक्खी की जान बचाई थी, उसी तरह से हमें भी उसके लिए कुछ करना चाहिए। तो रानी मधुमक्खी क्या कहती है, हम प्राण देकर कबूतर की रक्षा करेंगे।
हम कृतघ्न नहीं हैं। इसका मतलब है कि जिसको बोला जाता है एहसान फरामोश, मतलब उससे मदद ले लिया और उसका मदद नहीं किया, उसी को कृतघ्न कहा जाता है। तो यहाँ रानी मधुमक्खी किसी भी तरह से, चाहे उसका प्राण क्यों ना, मतलब उसको प्राण बचाने के लिए कुछ भी करना पड़ जाए, वो करने के लिए तैयार है। हम प्राण देकर कबूतर की रक्षा करेंगे, मतलब अगर जान भी देना पड़ जाए तब भी हम जान देकर भी उसकी मदद करेंगे। दूसरी मधुमक्खी ने कहा, हाँ हम तो फूलों के रस से मधु तैयार करती हैं, लोग मधु ले जाते हैं, हमें क्या मिलता है, पर हम चिंता नहीं करती। यहाँ पे एक मधुमक्खी कह रही है कि हम लोग जो मधुमक्खी बना, मधु, हम लोग जो मधु बनाते हैं, शहद बनाते हैं, तो वो मनुष्य आम इंसान लोग ले जाते हैं, लेकिन हमें कुछ नहीं मिलता, लेकिन फिर भी हम चिंता नहीं करते हैं। रानी ने कबूतर को बहेलिया से रक्षा के लिए कोई उपाय यहाँ पे बतला रहा है। उपाय बताया। रानी मधुमक्खी मधुमक्खियों को, जो बाकी मधुमक्खियाँ जो है उन लोगों को कुछ उपाय बतलाई। बहुत सी मधुमक्खियाँ उड़ चली, वे बहेलिया पर टूट पड़ी। मतलब वो रानी मधुमक्खी जो उन लोगों को ये बात बतलाई कि चलो उसको जाकर काटना है, तो बहुत सारी मधुमक्खियाँ एक साथ उड़ी, बहेलिया को काटने के लिए उस पर टूट पड़ी। बहेलिया के होश उड़ गए, वे उसके शरीर पर जहाँ तहाँ काट कर मंडराने लगी। बहेलिया को नानी की याद आने लगी। मधुमक्खी का काटना बहुत ही खतरनाक होता है, किसी को भी काट ले तो आसानी से वहाँ टिक नहीं सकता वहाँ पे, और कई बार तो अगर बहुत ज़्यादा काट ले तो किसी व्यक्ति की मृत्यु भी हो सकता है, ऐसा स्थिति होता है। इसीलिए बहेलिया को नानी की याद आने लगी। यमदूत के समान मधुमक्खियाँ घेर कर चेतावनी दे रही थी। बहेलिया ने समझ लिया कि यहाँ दाल नहीं गलेगी, मतलब उसका काम वहाँ नहीं होने वाला है। वो जो सोच रहा था कबूतर को पकड़ने के लिए, तो वो होने वाला नहीं है। डंक से सारा शरीर खुजला रहा था, वह डर के मारे नौ दो ग्यारह हो गया और वहाँ से वह भाग गया। नौ दो ग्यारह, ये सब मुहावरे दिया हुआ है यहाँ पे, दाल नहीं गलना, नौ दो ग्यारह हो जाना, तो ये सब मुहावरे हैं। और वहाँ से वो भाग गया। कबूतर ने देखा कि बहेलिया भाग रहा है, मधुमक्खियाँ पीछा कर रही है। उसका भय खत्म हुआ, उसने रानू रानी मधुमक्खी के पास जाकर धन्यवाद दिया। तो जब कबूतर देखता है कि बहेलिया भाग गया और उसका जो अंदर का जो डर था पकड़े जाने का, वो डर खत्म हो चुका है। वह रानी मधुमक्खी के पास जाता है, उसको धन्यवाद कहता है। तो इस पर रानी मधुमक्खी क्या कहती है, धन्यवाद किस लिए कबूतर भाई, हम तो वन उपवन के जीव हैं, आपस में मिलकर रहेंगे तभी जी सकेंगे। कबूतर ने उत्तर दिया, ठीक कहती हो रानी मधुमक्खी, दया धर्म का उपदेश देने वाला मानव दिन रात हमारे शिकार के लिए दौड़ धूप करता है। रानी ने बताया, पाखंडियों से सावधान रहो, परोपकार ही धर्म है। यहाँ पे धन्यवाद जब उसको कबूतर देता है तो रानी मधुमक्खी कहती है कि धन्यवाद देने की कोई बात नहीं है, हम लोग जंगल में रहने वाले जीव हैं और अगर हम मिलकर नहीं रहेंगे तो हम जी नहीं पाएंगे, कोई ना कोई हमें मार देगा और कोई ना कोई पकड़ लेगा, इस तरह से। फिर कबूतर वहाँ जवाब देता है कि बिल्कुल सही कह रहे हैं कि मनुष्य जो है हमेशा दया धर्म का उपदेश देते रहता है, लेकिन वो तो एक तरफ से बोलता ज़रूर है, लेकिन दूसरी तरफ से क्या है कि दिन रात जो है हमारे शिकार के लिए दौड़ धूप करता है, हमारे शिकार में लगा रहता है, कई सारे जानवरों को, जंगली जानवरों को मारते रहता है। तो रानी मधुमक्खी बतलाता है पाखंडियों से सावधान रहो, परोपकार ही धर्म, मतलब दूसरे की भलाई करना, दूसरे की भलाई करना ही धर्म मानना है। तो आज भी सबके लिए यही बात लागू होता है, वो कोई भी जीव जंतु हो या हम लोग स्वयं मानव क्यों ना हो। और यह चैप्टर हमें एक बहुत बड़ी शिक्षा देता है, परोपकार ही धर्म है, दूसरे की भलाई करना ही धर्म है, दूसरों के लिए जीना सबसे बड़ा धर्म है। तो आइए देखते हैं इस चैप्टर में क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। सबसे पहले यहाँ पे दिया रहता है शब्दार्थ, करुणा, दया, संकट, खतरा, मुसीबत। तो इस शब्दार्थ को आप लोग जरूर पढ़ें। नीचे क्लास से अगर आप पढ़ते रहते हैं तो आपका हिंदी काफ़ी मजबूत रहेगा। इसको पढ़ते हैं, याद करते हैं, लिखते हैं तो आपका हिंदी मजबूत रहेगा। अदरवाइज जो है आजकल ज़्यादातर बच्चों का हिंदी काफ़ी डल हो चुका है। यहाँ पे रिक्त स्थानों को भरें तो क्या हो जाएगा, बहेलिया देश को पकड़ना चाहता था, तो यहाँ पे बहेलिया कबूतर के जोड़े को पकड़ना चाहता था। तो यहाँ पे आपको स्क्रीन पे इसका आंसर आ जाएगा, हम प्राण देकर कबूतर की रक्षा करेंगे। हम तो देश के रस से, फूलों के रस से मधु तैयार करती हैं और देश से सावधान रहो। तो किससे सावधान रहने के लिए कहा गया है, यहाँ पे पाखंडियों से सावधान रहो, इस तरह से यहाँ पे दिया हुआ है। और आगे क्या दिया हुआ है, यहाँ पे सही जोड़ा मिलाने के लिए कहा गया है। तो यहाँ पे संकट के साथ क्या हो जाएगा, खतरा, मतलब यहाँ पे जो है ये समानार्थी शब्द है, संकट और खतरा एक जैसा हो गया। तो यहाँ पे इसको मैच कर देते हैं, ये खतरा। बहेलिया, बहेलिया को शिकारी कहा जाता है, तो यहाँ पे इसको मैच कर देते हैं शिकारी। और ढोंगी, ढोंगी मतलब हो गया पाखंडी, तो इसको यहाँ पे पाखंडी को मैच करते हैं। और यहाँ दया, दया मतलब हो गया करुणा, तो यहाँ पे ये करुणा यहाँ पे आ गया। और तन, तन मतलब शरीर, तो इसको यहाँ पे मैच कर लेते हैं, शरीर हो गया। इस तरह से हम लोग इसको मैच कर सकते हैं। और आगे क्या दिया हुआ है, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर, ये तो क्वेश्चन नहीं दिया हुआ है। यहाँ पे जैसे कि मैंने बतलाया था चैप्टर में कि इस चैप्टर में कई सारे मुहावरे उपयोग में आया हुआ है। तो यहाँ पे दिया हुआ है टूट पड़ना, अचानक हमला करना, होश उड़ना, अचरज में घबराना, नानी को याद करना, होश ठिकाने आना, दाल नहीं गलना, वश नहीं चलना, नौ दो ग्यारह होना, भाग जाना। इस तरह से यहाँ पे दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर फाइव जो इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन है, यहाँ पे दिया हुआ फर्स्ट में, कबूतर ने रानी मधुमक्खी की जान कैसे बचाई? तो कबूतर ने रानी मधुमक्खी की जान सूखे पत्ते की मदद से बचाई। इस तरह का इसका आंसर जो सटीक आंसर है, वैसे मैं जनरली मैं बोल दे रहा हूँ, लेकिन सटीक आंसर जो है आपको स्क्रीन पे आ जाएगा। उसके बाद कबूतर कैसे संकट में पड़ गया? तो कबूतर बहेलिए के आने से संकट में पड़ गया। तो जो आंसर होगा वो आपको स्क्रीन पे आ जाएगा। कबूतर की जान कैसे बची? कबूतर की जान मधुमक्खियों की मदद से बची। रानी मधुमक्खी ने कबूतर को क्या कहा?
तो रानी मधुमक्खी क्या बोली थी कि हम लोग वन उपवन के जीव हैं, एक दूसरे की मदद नहीं करेंगे तो हम लोग जी नहीं पाएंगे, एक दूसरे से मिलकर नहीं रहेंगे तो हम लोग जी नहीं सकेंगे। परोपकार ही धर्म है का अर्थ समझाएं। तो परोपकार ही धर्म है मतलब दूसरे की मदद करना, दूसरे की भलाई करना ही धर्म है, इसका अर्थ यही हो गया। तो आंसर आप लोगों को स्क्रीन पे मिल गया होगा, आप उसको पॉज करके लिख सकते हैं। और यहाँ पे ये चैप्टर पूरी तरह ख़त्म हो गया है और इसके अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।